प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब मैं वीडियोज एंड प्रेस द बैल आइकन सो देट यू किन फाइंड नोटिफिकेशन फर्स्ट ओकी हलो एक्सराइब सिक्स एके मेरे अलरी दो वीडियोज बन चुके हैं ठीक है मुझे विश्वास है कि आपने उसे देखा होगा ठीक है उसमें मैंनी question 1 से लेके 7 तक की questions solve करवा दिया है part 1 और part 2 में आज की इस वीडियो में मैं question number 8 से लेके 13 तक की questions solve कर आ रही हूँ ठीक है यह है पार्ट C और पार्ट जुड़ी होगा उसमें मैं 14 और 15 के बारे में आपको question number 14 15 के बारे में बताऊंगे ठीक है then let's start question number 8 solve करते हैं हम लोग now question number 8 okay question number 8 is 2 by 3 plus 4 by 9 okay here is a small bracket of 3 by 5 divided by 1 2 by 3 multiplied by 1 1 by 4 minus 1 by 3 पहले तुम्हें आपको बताते हैं कि ऐसे questions जो होते हैं इन्हीं आप और simplify करके कैसे लिख सकते हैं ठीक है तो देखें simplify करके लिखते हैं यह जैसा है वैसे ही आप इसको तो पहले आइडन करो 2 by 3 plus 4 by 9 यह small bracket के inside है फिर off लिखा हुआ है 3 by 5 है divided by है अब देखें 1 2 by 3 इसको कैसे लिखते हैं देखें 3 में 1 multiply कर दो और फिर जो आपका numerator है वो आप add कर दो तो क्या हो जाएगा 3 बंजा 3 और plus 2 that is 5 3 बंजा 3 plus 2 5 तो यह हो गया 5 by 3 ठीक है इसको आप लिखते हो 5 by 3 यह हो गया आपका 5 by 3 और फिर multiplied by 1 1 by 4 को कैसे करेंगे 4 में 1 multiply करिए कितना आया 4 उसमें आप 1 add कर दीजे कितना हो गया 5 तो यह हो गया 5 by 4 तो यह हो गया 5 by 4 minus 1 by 3 तो देखे आपने इसको और simplify कर दिया इस equation को इस expression को यह equation को आपने इस तरह solve कर दिया ठीक है और easy way में लिख दिया ठीक अब हम इसे VODMOS rule के द्वारा solve करते हैं now I am applying VODMOS rule okay V B O D M A S VODMOS rule okay so the VODMOS rule what it says देखे what it says कि आपको सबसे पहले बार या VINCULUM solve करना पड़ता है यहां पर बार है नहीं उसके बाद आप आते हैं brackets brackets में देखे ए small bracket दिया हुआ इसको आपको solve करना पड़ेगा so small bracket यानि parenthesis को हम solve करते हैं तो चलिए हम इसको rough work में solve करा रहे हैं आपको ठीक है 2 by 3 plus 4 by 9 इसको देखे you have solved these type of equations in class 5 ठीक है class 5 में आपने इसे solve किया है ठीक है तो फिर भी मैं आपको solve कराती हूँ आपको सबसे पहले LCM निकालना पड़ेगा LCM कैसे निकालते हूँ देखो 3 और 9 का LCM निकाल यह देखे 3 के टेबल में आते हैं तो 3 बंजा 3 3 3 तो आप देखे 1 और 3 है तो यहां पर आप 3 से 2 या 1 से 2 ऐसा करने कोई जरूत नहीं सीदे सीदे आप 3 इंटू 1 से आपको multiply करने से कोई फायदा नहीं सीदे सीदे यह 3 multiply कर दो कितना हो गया 9 आगया that means 3 और 9 का LCM आगया आपसे पास 9 ठीक तो आप देखो यह है numerator यह denominator denominator से हम इस 9 को divide करेंगे यानि कि आप क्या करोगे 3 से divide करो 9 को यह 3 है ना इससे आप divide कर दो 9 को कितना आगया 3 3 जा 9 होता है अब यह जो 3 आया है ना इससे आप 2 multiplied कर दो यहने numerator को multiply कर दो तो 3 2 जा हो गया कितना 6 plus again you are doing these things similarly here also 9 से आप 9 को divide करो तो कितना हो गया 9 से divide करने पर 9 बंजा 9 आगया कुछ नहीं हुआ 1 आया ठीक है अब इस 1 से जो numerator है numerator क्या है 4 4 को आप multiply कर दो तो 4 बंजा क्या हो जाएगा 4 that means 6 plus 4 6 plus 4 याने 10 by 9 आई बास समझ में that means 2 by 3 plus 4 by 9 का आंसर क्या होता है 10 by 9 ठीक तो यहां पर इनका आप जब इसको solve किये आपने तो यह कितना आंगे आपके पास 10 by 9 ठीक है याने कि आपने क्या किया है यहां पर removing parenthesis यहां पर आपको लिखना भी होगा तो पहले तो मैं इसको पहले अभी यहां नोट डाउन कर देती हूं फूरा फिर उसकी बात लिख देते हैं अभी बाकी जितनी भी चीजे बची है ना उसको हम write down कर रहे हैं तो यहां पर आप मैं लिख दूँगी removing क्या किया हमने हमने यहां पर removing parenthesis ठीक है ओके अब देखिए यहां पर removing parenthesis में आपने देख लिए न यहां LCM निकालना था क्लासफिक में आप कर चुके हैं इसको ठीक है एक बार recall कर लो बन जाएगा ओके चलो अब हम off करेंगे क्यों क्यों क्योंकि देखिए bracket के बाद off solve करना होता है तो देखिए ओफ यहां पर है 10 by 9 of 3 by 5 देखिए ओफ जो होता है यह एक multiplication का ही एक second root है ठीक है यहां पर आप इसको रफ में solve कर लीजिए जब आप solve करते हो 10 by 9 of यह यहां यह multiply कर दो आप 3 by 5 ठीक है अब देखो यह इसको solve करने का भी एक तरीका होता है कैसे यह आप देख रहे हो यह two fractions है आपके पास जो इसका numerator है और denominator इसका यह दोनों आप यदि एक टेबल में आ रहे हो तो आप इसको काट सकते हो यह डिवाइड कर सकते हो कह लीजिए यदि यह numerator और इसका denominator भी एक अब देखो ऊपर का जो numerator है multiply कर दो नीचे का denominator भी multiply कर दो numerator में numerator में numerator में denominator में denominator multiply कर दो तो 2 बंजा 2 और 3 बंजा 3 याने की 10 by 9 of 3 by 5 का answer आगया 2 by 3 so 10 by 9 of 3 by 5 answer is 2 by 3 here we will write 2 by 3 now as usual divided by 5 by 3 multiplied by 5 by 4 minus 1 by 3 now by the rule you have to solve division okay and you know division is just opposite of multiplication then you can write here multiplication and 3 by 5 because division is just opposite of multiplication then division को जब हम multiplication करते है तो हम 5 by 3 को just reverse कर सकते है याने की 3 by 5 कर सकते है okay so यह हो जाता है 2 by 3 multiplied by 3 by 5 and here again this is multiplication and minus 1 by 3 okay यहां पर आपको शो करना होगा यह होगा आपका removing division okay now after division you have to solve multiplication by the rule of board mass you have to solve multiplication so we will write here removing multiplication okay now मैंने आपको अभी शो किया था कि देखिए यह जो multiplication में क्या होता है यह जो आपका denominator है और इसका numerator है यदि एक ही टेबल में आते हैं तो आप इसको डिवाइट कर सकते हो तो देखिए 3 बंजा 3 यहां देखिए 5 बंजा 5 5 बंजा 5 ठीक है बस इतना ही यह तीन है जो division वाले यह नहीं solve करना है minus अब भी बाद में solve होगा सो हमारे पास क्या आ गया देखिए सारा numerator देख लीजे 2 है 1 है 1 है यहने multiply कर दो तो 2 1 जा 2 1 जा 2 and 2 1 जा 2 यहने आ गया 2 और नीचे जितना बचा है 4 1 और 1 है multiply करने पे 4 आ जाएगा ठीक है minus 1 by 3 अभी एक और चीज है देखिए यहाँ आप 2 1 जा 2 2 2 जा 4 भी कर सकते हो आप हम यहाँ पर ही कर सकते थे चलिए वहाँ नहीं हुआ यह ही से ही ठीक है तो यह होगा आपका 1 by 2 minus 1 by 3 यहाँ आपने multiplication solve किया था है यहाँ पर भी आपने multiplication ही solve किया है ठीक है अब आप क्या करोगे यहाँ पर आपका removing यहाँ हो जाएगा आपका removing subtraction अब इसको remove करने के लिए आपको LCM निकालना पड़ेगा ठीक है तो 2 और 3 का हम LCM निकालते हैं okay 23 LCM मिकालना है देखिए 2 बंजा 2 3 ऐसी रहेगा अब आप 3 से देखिए तो क्या हो जाएगा 3 बंजा 3 तो क्या हो जाएगा 2 into 3 2 into 3 that means 6 आगया LCM ठीक है तो जब आप 1 by 2 minus 1 by 3 इसको कैसे solve करेंगे आप 6 तो आपका हो गया LCM आपको मैंने बताया था 2 से पहले आप 6 को डिवाइट कर दो कितना आएगा 3 आएगा 3 से फिर 1 को मुल्टिप्लाई कर दो यह हो गया 3 minus अब 3 से आप 6 को डिवाइट करो कितना हुआ 2 2 से 1 मुल्टिप्लाई करो हो गया 2 that means कितना आगया 3 minus 2 is 1 and by 6 हो गया then यहां देखिए 1 by 2 minus 1 by 3 the answer is 1 by 6 ठीक है removing यहां पर आपने removing subtraction लिग दिया था और यहां पर आपने LCM किया और वो LCM जो हमारा था वो रफ में हमने किया था रबबब था हमारा आपका answer आगे 1 by 6 okay here is your answer 1 by 6 देखिए मैंने अभी आपको question number 8 समझाया मैंने आपको ठीक है 9 just similar है 8 की ठीक है बस एक bracket का ही difference है जब 8 आप बना लोगी तो 9 भी clear हो जाएगा आपको ठीक है अब देखते हैं हम 10 11 और 12 ठीक है 10 11 12 में ये भी मैं आपको सीधे सीधे question number 12 समझा देती हूँ जब आप ये समझायोगे तो आप 10 और 11 भी बना लोगे ठीक है तो देखते हैं हम और question number 13 है वो भी same बनेगा ठीक है तो मैं आपको सबसे पहले 12 question समझाना शुरू करती हूँ question number 12 है 4 1 by 10 minus big bracket 2 1 by 2 minus curly bracket 5 by 6 minus simple bracket 2 by 5 plus 3 by 10 minus 4 by 5 sorry 15 you have to solve this question okay at first I am writing this equation very simple form okay in very simple form like 10 4 जा 40 और plus 1 41 तो कैसे हो जाएगा देखो simple form में इसको लिख लेते हैं पहले क्या हो जाएगा ये 41 by 10 minus 2 to the 4 5 5 by 2 minus 5 by 6 minus 2 by 5 plus 3 by 10 minus 4 by 15 okay now we are applying board mass rule V-B-O-D-M-E-S okay board mass rule के हिसाब से सबसे पहले आपको बार solve करना होता है जो कि आपके पास नहीं है bracket solve करना है तो bracket है आपके पास तो bracket में पहले बार solve होता है बार है नहीं तो पहले simple bracket उसके बार कर ली उसके बार big bracket solve करते हैं तो now start, at first we will solve this simple bracket, तो इसको हम rough work में करेंगे, ठीक है? ठीक है? 2 by 5 plus 3 by 10 minus 4 by 15, ठीक है? ये, इसको हम solve कर रहे हैं, तो सबसे पहले we will take alcium, alcium लेंगे 5, 10 और 15 का, ठीक है? 5 by 5, 5 by 10, 5 by 15, अब 1, 2, 3, या 2 से और 3 से, ऐसे करो गया, 2 ये देखे, और 3 देख लिजए आप, तो ये हो गया 3 by 3, यानि 5 by 2 by 3, कितना हो गया? 5 by 10, 10 by 10, 3 by 30, 30 आ गया lc, चीक है? तो अब कैसे किया जाता है? 30 lc हम आ गया, तो सबसे पहले आपको 5 से 30 को डिवाइड करना है, चीक है? उसके बाद जितना आ जाएगा, उससे 2 multiply कर दो गया, तो अब हम solve करते हैं, लेकिए 5 से 30 डिवाइड करिए, 5, 6 जा 30 हुआ, और 6, 2 जा 12 हो गया, चीक है? Similarly, 10, 3 जा 30 and 3, 3 जा 9, again 15, 2 जा 30 and 4, 2 जा 8, okay? And again, we will apply board mass rule की हम board mass के हिसाब से क्या करते हैं, पहले यह रहा multiplication, फिर addition, फिर subtraction, तो यहां पार हमारे पास addition और subtraction है, तो हम पहले addition करेंगे, तो 12 और 9 कितना हो जा रहा है? 9 और 2, 10, 11 and this is 21, okay? 21 minus 8 करना है and आपके तो हमारा answer आगे है, 13 by 30, तेक है? अब इसको आप यहाँ पर रख दीजे, आगे देखते हैं, क्या हो जाएगा आप हमारा, यह है आपका 41 by 10 minus, यह big bracket और 5 by 2 minus, curly bracket 5 by 6 और minus, यहाँ आपका answer आया है, 13 by 30, okay? अगे, यहाँ पर आप देखिए, फिर से solve क्या करना है आपको, curly bracket करना है, curly bracket आपको solve करना है, तो फिर से आपको LCM लेना पड़ेगा, okay? स्टार्ट करते हैं, रफ में, 5 by 6 minus 13 by 30, 6 और 30 का हमने LCM निकाला, LCM निकाला देखिए, हमारे पास आगया 30, एक, 30, फिर आप क्या करोगे, 6 से 30 को divide करो, कितना होता है, 6 5 जा 30, फिर 5 से 5 multiply, कितना हो जाएगा यह, यह हो जाएगा आपका 25, आगी 30, 30 रिवाइट करने पर बनाया, और 13 से multiply कर दो, तो यह हो जा रहा है, आपका 5 में से 3, 2, और यह हो गया आपका 12 upon 30, ठीक है, 12 upon 30 हो गया यह, और simple form में भी कर सकते इसको, देखिए, 3 4 जा 12 होता है, और 3 बन जा 3, 0, 3 10 जा 30 होता है, और देखिए, 2 2 जा 4, और 2 5 जा 10 यानि कितना हो गया यह, 2 by 5 हो गया आपका, ठीक, तो अब यहाँ पर आप रख दीजिए, ठीक है, तो यह हो गया आपका 41 by 10 minus, यह हो गया आपका 5 by 2 minus, इनकी जगा में आपको 2 by 5 रखना है, ठीक है, अब देखिए, 5 by 2 minus 2 by 5, अब बिक ब्रैकेट ही हमने को solve करना बाकी है, इसकी solve करेंगे, तो फिर से अपने को यहाँ पर देख लेते हैं, यह देखिए, आपका 5 by 2 minus 2 by 5 है, हम यह अपना रख वक में solve करना शुरू करते हैं, ठीक है, LCM निकालोगे, तो 2 और 5 का LCM जब निकालेंगे, तो कितना आना वाला है, देखिए, 2 cross 5, that means 5 to 10, ठीक है, तो यहाँ आप 10 रखो, 2 5 जा, फिर 5 5 जा, 25, minus, अगें, 5 2 जा 10, 2 2 जा 4, that is 21 by 10, ठीक है, यह हो गया आपका 21 by 10, यहाँ पर अब देखिए, 41 by 10, minus, यह हो गया आपका 21 by 10, देखिए, जब आपका यह जो डेनॉमिनीटर है, यदि सेम हो, तो सीधे सीधे आपको यहाँ से, सीध प्लस करना है, प्लस करना है, कर देना चाहिए, नुमिरेटर को, आपको फिर से LCM निकालने के को जरूरत नहीं, ठीक है, तो देखिए, मैं सीधे सीधे यह कहती हूं, कि LCM तो वैसे भी, यदि आप चाहो, तो LCM निकालोगे, तो भी 10 ही आना है, ठीक है, तो यह हो गया, 41 minus 21, देखो कितना हो जा रहा है, 1 में 1, 0, और यह होगे 2, और यह होगे 10, that is 2, ठीक है, तो यह आपका आनसर आ रहा है, 2, ओके,